नमस्कार, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे खास कार्यक्रम हल्का हलचल में। इस खास प्रोग्राम में हम आपको सुबह सुबह आपके हलके में लाइव लेकर जाते हैं और बताते हैं कि आज आपको हलके में क्या कुछ हलचल होने वाली है। तो चलिए सबसे पहले लिए चलते हैं आपको गुरुग्राम, जहां से हमारी संवाददाता हमारे गुंजन जोशी जुड़ रही हैं, जो बताएंगे कि क्या कुछ चल रहा है। जी गुंजन, क्या कुछ चल रहा है आज?
जी बिल्कुल, देखिए गुरुग्राम की मैं बात करूं तो जब हरियाणा सरकार, क्योंकि शिक्षा परीक्षाएं शुरू हो चुकी हैं और ऐसे में हरियाणा सरकार ने नकल विहीन परीक्षाओं का लक्ष्य रखा था, लेकिन देखिए वो नकल विहीन परीक्षाओं का जो लक्ष्य रखा गया था वो शायद पहली परीक्षा के दिन ही दिखाई दिया और उसके बाद वो लक्ष्य खत्म हो गया। बात मैं कल की करूं तो कल 12वीं क्लास का वोकेशनल ट्रेड का पेपर लीक हुआ है, जो कहीं ना कहीं सरकार की व्यवस्था पर सवालिया निशान खड़े करता है। देखिए शिक्षा विभाग की बात हो रही है, एक तरफ जहां शिक्षा विभाग बार बार हरियाणा में नकल विहीन परीक्षाओं की बात कर रहा है, सीसीटीवी कैमरे लगा रहा है, एग्जाम सेंटर्स के बाहर धारा 144 लागू की गई है, फोटो स्टेट फोटोकॉपी की दुकानें आसपास बंद की गई हैं, अभिभावकों को स्कूल के पास नहीं जाने दिया जा रहा। ऐसे में इतनी सुरक्षा होने के बाद भी पेपर लीक होना कहीं ना कहीं देखिए शिक्षा विभाग पर अब सवाल खड़े करता है। ये बात पहले भी हुई थी और अब भी हो रही है। अमूमन हम देखते हैं कि जब भी परीक्षाएं शुरू होती है तो हरियाणा सरकार इतने सालों से यही कहती आ रही है कि अब की बार जो परीक्षाएं होंगी, इस बार जो परीक्षाएं होंगी वो नकल विहीन परीक्षाएं होंगी, सख्ती बरती जाएगी, टीम गठित की जाएगी, चेकिंग होगी, उड़न दस्ते होंगे। लेकिन उसके बाद भी वो जो चेकिंग है, वो जो टीम गठित की जाती है, वो हमें सिर्फ एक या दो ही दिन देखने को मिलती है। उसके बाद वापस से परीक्षाओं में नकल शुरू हो जाती है और अब दोबारा हरियाणा की परीक्षाओं में नकल का दौर शुरू हो चुका है। यही नकल का दौर हमें कल भी देखने को मिला और अब देखिए लोग काफी रुष्ट हैं। जो बच्चे पढ़ाई करके आए हैं, मैंने उनसे भी बात की तो उन लोगों का कहना है कि ये गलत है, शिक्षा विभाग जब सख्ती बरत रहा है तो इन चीजों पर सख्ती बरतनी चाहिए, लेकिन सख्ती नहीं बरती जा रही। कहीं ना कहीं ये शिक्षा विभाग की लापरवाही है। वहीं देखिए साथ ही होली का त्योहार आने वाला है और ऐसे में अब सुरक्षा को लेकर गुरुग्राम की पुलिस जो है वो काफी सख्त रुख अपना रही है। बाजारों में और भीड़ भाड़ वाले सभी इलाकों में अब पुलिस तैनात हो गई है और सख्ती बरत रही है। साथ ही देखिए त्योहार का सीजन है और ऐसे त्योहार के सीजन में बीमारियां फैलती है, कोरोना का खतरा बना हुआ है। जब से कोविड-18 महामारी आई है, कोरोना आया है, तब से देखिए कोरोना का खतरा लगातार बना हुआ है और गुरुग्राम का स्वास्थ्य विभाग जो है कोरोना के खतरे को देखते हुए जितने भी भीड़भाड़ वाले इलाके हैं, जितने भी रश वाले एरियाज हैं गुरुग्राम में, उन सभी पर कोविड टेस्ट के कैंप और साथ ही साथ वैक्सीनेशन कैंप लगा रहा है। लगातार ये मुहिम चल रही है और गुरुग्राम के अलग अलग इलाकों में हम कोविड टेस्ट और वैक्सीनेशन कैंप देख सकते हैं। साथ ही देखिए, क्योंकि होली का त्योहार है और सुरक्षा व्यवस्था को लेकर जो है बैठकें लगातार की जा रही हैं। अभी 2 दिन पहले भी एक पुलिस की तरफ से एक बैठक की गई थी जिसमें तमाम सुरक्षा इंतजामों का जायजा लिया गया था और अब दोबारा एक ऐसी ही बैठक की जा सकती है। साथ ही देखिए, G20 शिखर सम्मेलन शुरू हो चुका है और ऐसे में अब लगातार G20 शिखर सम्मेलन से जुड़ी जितनी भी तमाम तैयारियां हैं, तमाम जितने भी प्रोग्राम्स हैं वो सब होने हैं और ऐसे में देखिए प्रशासन जो है वो उस पर ध्यान दे रहा है। हरियाणा का कल्चर रिप्रेजेंट किया जाना है विदेशी मेहमानों के सामने, तो ऐसे में अब हरियाणा के कल्चर रिप्रेजेंट हो रहा है। कल भी हमें सांस्कृतिक कार्यक्रमों की कुछ झलक दिखाई दी थी, बैठक हुई थी और आज भी G20 की 10 बजे बैठक होनी है जिसमें सभी तैयारियों का दोबारा से जायजा लिया जाएगा और आज की G20 summit जो है उसको आगे बढ़ाया जाएगा। जी।
जी, बहुत धन्यवाद गुंजन हमारे साथ जुड़ने के लिए और ये जानकारी साझा करने के लिए। तो फिलहाल के लिए खबरों में इतना ही, धन्यवाद।